जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Indian army special MCQ test, जिसमें दोस्तों जनरल नॉलेज के 25 क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक आपको देखना है और वीडियो के लास्ट में आपको ये बताना है कि आपके कितना स्कोर हुआ, मतलब 25 क्वेश्चंस में से आपको कितने क्वेश्चंस जो हैं वो पहले से ही आते थे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड है दोस्तों, अगर आप 2021 में आर्मी की वर्दी पहनना चाहते हैं तो ये वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और ऐसी वीडियोस प्राप्त करने के लिए अपने मोबाइल पर हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, राजा राममोहन राय किससे संबंधित नहीं थे? राजा राममोहन राय किससे संबंधित नहीं थे? दोस्तों ज़्यादा टाइम आपके लिए नहीं मिलेगा, बहुत जल्दी जल्दी मैं इस वीडियो में क्वेश्चंस कराऊंगा, तो जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में जाके आंसर कमेंट करते रहिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन सी संस्कृत शिक्षा। तो क्वेश्चन नंबर दो की तरफ चलते हैं दोस्तों, और क्वेश्चन नंबर दो से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर, सॉरी दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B America. Question number three है, निम्नलिखित निम्न में से किस संगठन ने भारत छोड़ो आंदोलन के समय अंग्रेजों का समर्थन किया? तो इनमें से कौन सा ऐसा संगठन है जिसने भारत छोड़ो आंदोलन के समय अंग्रेजों का जो है वो समर्थन किया था? तो क्वेश्चन नंबर तीन का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी Krishak Praja party. Question number four है, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? तो नीति आयोग का गठन किया गया था दोस्तों एक जनवरी 2015 के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी दोस्तों सुचेता कृपलानी। तो क्वेश्चन नंबर पांच का सही answer option C Sucheta Kripalani. Question number six होगा, भारतीय थल सेना का गठन कब हुआ? तो भारतीय थल सेना का गठन हुआ था दोस्तों एक अप्रैल अठारह सौ पचानवे के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय थल सेना की पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी चंडी मंदिर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, भारतीय थल सेना की पूर्वी कमान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय थल सेना की पूर्वी कमान का दोस्तों मुख्यालय है आपका कोलकाता में, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारतीय थल सेना की उत्तरी कमान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? यानी कि दोस्तों भारतीय थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी जो है उसकी नॉर्दर्न कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो नॉर्दर्न कमांड का हेडक्वार्टर है दोस्तों आपका उधमपुर, जम्मू और कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय थल सेना की केंद्रीय कमान यानी कि सेंट्रल कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो सेंट्रल कमांड का मुख्यालय है दोस्तों लखनऊ में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दस का सही answer option B Lucknow. Next question की तरफ चलते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट और होगी कि अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारतीय थल सेना की प्रशिक्षण कमान यानी कि ट्रेनिंग कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इंडियन आर्मी की जो ट्रेनिंग कमांड है उसका मुख्यालय है शिमला में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है आपका, भारतीय थल सेना की दक्षिणी कमांड यानी कि साउदर्न कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय थल सेना की दक्षिणी कमांड का मुख्यालय है दोस्तों पुणे, महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारतीय थल सेना की दक्षिणी दक्षिण पश्चिमी कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो साउथ वेस्टर्न कमांड का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? ये है आपके जयपुर, राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारतीय थल सेना में कितनी कमांड है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों आपके आर्मी के एग्जाम में, चाहे आप किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय थल सेना में दोस्तों जो कमांड है वो है सेवन, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही answer option B seven. Question number fifteen है, वर्तमान में भारतीय थल सेना के प्रमुख कौन है? तो वर्तमान में दोस्तों भारतीय थल सेना के जो जनरल हैं उनका नाम है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा, वर्तमान में भारतीय थल सेना के डीजीएमओ यानी कि director general military operation, DGMO की फुल फॉर्म होती है दोस्तों डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन, ठीक है। तो वर्तमान में भारतीय थल सेना के जो डीजीएमओ हैं वो कौन है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही आंसर होगा option A lieutenant general Paramjit Singh. भारतीय भारतीय थल सेना के ये समय डीजीएमओ है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, वर्तमान में भारतीय थल सेना के उप सेना प्रमुख कौन है? वर्तमान में भारतीय थल सेना के इंडियन आर्मी के उप सेना प्रमुख यानी कि vice chief of army staff कौन है? तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का सही आंसर है option C lieutenant general Satendra Kumar Saini.
क्वेश्चन नंबर 18 है दोस्तों, भारतीय सेना के प्रथम सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? तो दोस्तों भारतीय थल सेना के जो प्रथम सीडीएस हैं उनका नाम है जनरल बिपिन रावत। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर होगा option A general Bipin Rawat. Question number 19 है, भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो 19 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारतीय सेना के प्रथम सेना प्रमुख कौन थे? तो भारतीय थल सेना के जो प्रथम जनरल थे उनका नाम क्या था? तो क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर होगा option C general K M Cariappa. Question number 21 है दोस्तों, भारतीय सेना के राजपूत रेजिमेंट का प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो भारतीय सेना के राजपूत रेजिमेंट का दोस्तों प्रशिक्षण केंद्र है फतेहगढ़, उत्तर प्रदेश, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर होगा option C Fatehgarh. Question number 22 है, भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो झंडा दिवस मनाया जाता है दोस्तों 7 दिसंबर के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर है ऑप्शन बी 7 दिसंबर। क्वेश्चन नंबर 23 है, विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व योग दिवस मनाया जाता है दोस्तों आपका 21 जून के लिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24 है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? स्टार मार्क करता हूं दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो अर्जुन पुरस्कार जो है दोस्तों वो खेल से संबंधित है। ठीक, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर ऑप्शन सी खेल। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बाद में दोस्तों आप सभी को बताना है अपना स्कोर। तो कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके 25 में से कितने क्वेश्चन सही थे। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था दोस्तों 1942 में। तो क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर ऑप्शन ए 1942। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।